नमस्कार प्रेमित्र मैं देन С महारा जय wow इंकटि यू साभितृ जी दी श्ंकला कहा जागे हुए मेरे प्रेमित्रों आज हम बात करेंगे च्नुंडली में बार्रबहाओं में फल की तक हम निले करके या विक्ति को क्या नहीं करना चाहिए शंपूर जानकारी इस वीडियो में बता चाहिए निवेदन है यह आप मारे चले पर नहीं चलों कुझे हो सब्सक्राइब करें यह मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे आप पहुश चलाई करें दागे बढ़ते हैं आज का जो मुख पर दूबाओं यह पुणली का बहारा भाव है अविता अवंने प्रतमीश यानि लगनेश का बारा में कहां बैठा तो क्या फिल मिलता है यह र्टीश पर्टेश पंजमीर खस्टिस सब्सक्राइब ने बताएक सब्सक्राइब कहां बैठा है तो विक्तिके जिवन में प् होता है यह बताये गया हैं यह आयो का स्थान आयोका बिचार मिर्ट्व का स्थान तो सब्सक्राइन MBRA काव झास्थान विपता है यह अन्य की सभू पर्शपन से आपके कुणली 12 भाव में कहां बैठा है तो क्या पर मिलेगा मैं विवेचन किया हूं अब उखल सर्ता से समझना है आप अपनी कुणली देखिए अस्टम भाव में एक ट्री के बार्ट तक कौन सांग है यानि एक दो तीन चार पांच छार साथ आट नौदर सी आरबार अग पहुआ शरी कर लिए दो तो है दो दो तेला के आपको दोधआ दो शामी ओग्ञा म् अब आपको द्यु forgiveness अगर तीन लिखा है तो होगे मितुन उसके स्वामी होगे बूदह आपको देखना है कि कुडली में अस्टवेशनी एनी बूध हुआ अगर चार अंक है उसके स्वामी हो गए सूरिय सूरी कहां बैठा है देखना है अगर साथ अंक है तुषक सुख्र सुथ कहां बैटना है देख लिए अगर आपका यहां आठ हंकि लिए तो वह गया व्र्शिक काует मंगल नाघ कांव भाषओं करना है अर व transmisut अगर यहां 12 लिखा होगा तो गुरु तो गुरु आपके कोई व्यंपिया में लिखा भी हूं अगर यह अक्त लिखा गया है उसके स्वामी में ने बता है कि एग रहे तो अस्टमेश जो अंक लिखा रहे हैं वह अगर अंक का स्वामी बाव में कहां बैटा है अगर अस्त वाओं कोहां गया है वह अस्ट मेस्ट काँपको देखना अगर अस्ट मेस्ट प्रफम बैठा हो, माने अस्टम भाव का स्वामी अगर पहले घर बैठा होगा ऐसे जाब तक कि बाले वस्ता में काफी समस्या चाहिए लड़का और लड़किन की बाले वस्ता में बच्पना में काफी समस्याइं आते हैं और दीरे दीरे जो है ग्रोथ करते हैं गरीबी कावीन को देख रहा अब धनी होते हैं द्धनी होते हैं अब दिरेगा आयू प्रतान करते फिन लाइज में काफी ग्रोथ करते हैं यह बतायगया है तो अगर माले की अस्टम अब भानी का दानत का स्थान है और यह धन का स्थान्प अगया है अगर अश्ट में दुती भावं जाके मैठे होगे तो जाक तक के जीवन वेवाहिक जीवन की स्वाश्याएं बनी रहती है धन कुटूम की हानी होती है और रोग से गर्षित रहते हैं और दिखाज़ा सतुर तो आपको परिश्रम करना पड़ेगा काफी आपको शंगर्स करना पड़ेगा और उसके बाद दिये देशुधार अपने जीवन में आता है लेकिन बैवाहिक जीवन काफी अच्छा नहीं बतायागे अस्टमेश जाके दुति भाओं बैठा हो यहां पतनी का आईश भी तो शकता है बैवाहिक जीवन बहुत अच्छा नहीं माला गया प्रेमतार के बढ़ते हैं जैनि अस्टमेश तर्थी भाओं जाके बैठा होगा तो देखिए प्राक्रम अस्था बता गया है थो जब भी अस्टमेश तर्थी भाओं बैठा होगा ऐसे विगति के जीवन और संहं फ़ष्ट ऑब दर्बर यानी कमजोरी और शुख में बाधा भाइयों से अनभन वाईयों से अस्था बता बहुत्स रहेगा ऐसे लिए सद्धिनांयों स्टमेश और प्रित अनवे अकेले हो तो आपस मद्धेध होगा और बैठने वाला नहीं होगा कुटब में रहेगा और देखा जाए सकत् lep रहेगा और इनका जो यात्रा बताए गया है इस लिए प्रषा दीले डिजिन शुदालपन भाकिन का स drunkis बढ़ते हैं एक करते है कि अश्ट में जाके बैठा हो तो माता कस्तान भूम भर वहन कस्तान देखा जाता है जब भी अश्ट में चतुत वहां में जाके बैठेगा तो पीता से शतुरता पुत्र का पिता का अपने बैठता नहीं और पिता पुत्र में कला मचा रहता है और आवाज वहन शुक में बाधा चोकि यह व्यक्ति काफी तो माता पीता से शुक भी इनको कम मिलता है दूरिया बनी रहती है और इनको देखा है काफी अपने जिवन में संगस करना पड़ता है और धीर दिन की जिवन में सुधार आता है अगे बढ़ते हैं यह अश्ट में पंचम भॉम जाकर बैठा होगा पुत्रस्तान अभ्यास आपस में शुक की प्राप्ति कम हो जाता है यानि पुत्र की प्राप्ति कम होता है ऐसे व्यक्ति फेफड़े स्वांस की समस्या यानि को फेफड़ी की बिमारी या स्वांस लेने की बिमारी ऐसा पाजाता है पाप ग्रहों तो पुत्र हीन व्यक्ति हो जाता है यह भी समझ संतान की प्राप्ति तो होगी पर संतान देखा जाए तो बो चंचल सभाव हो जाएगा आउप लाइन चला जाएगा इनका संद्र हो जाएगा परिवार का जो है प्रेम्स ने यह नश्ट कर देगा पुत्र और पीता माता कापी चिंताम पढ़ जाते हैं जिनका अस्ट्वेस पढ़ता है बच्चा आउट लाइं जा सकता है दो सार पर लोशकता है इनके जिवन भटका हो जाता है अगर यह पूत्र है तो पीता और माता का श्रें आदर करने वाना नहीं होता है माता पीता में साथ चिंताम रहते हैं यह जो है सस्टम भाव में जाके बैठा हो जी भाव गुप्त रोग क्योंकि रोगस्थान है यहां इनका कोई गोपनी यानि कोई देखा जाए तो जो काफी क्लोज हो गाया कुटूम या सविश्रमादी में इनका गुप्त सत्रू रहेगा और ऐसे व्यक्ति को सत्रूता से बचना चाहिए जीवन में कोर्ट कचहरी त्य हो शकता है या सत्रू का भाहरा सकता है इन सब चीज को विशेज ज्यांदरी ज्यगड़े से बचना चाहिए नहीं के जीवन में काफी चड़ाव उतार आता रहता है अगर शक्तम भाव जाके बैठा हो इस सत्तम भाव क्या है यह है पत्तनिक अस्तान भागेदारी शफर प अपने उपर ना ले क्योंकि ग्रहों की साथ बता रहा हुए मान सारी उसका अधूत नियम बताया है कि अस्टमेस जब सब्सक्राव में बैठेगा तो इनकी पत्नी से पती का बैठने का योग नहीं बनेगा जो पती रहेगा वो पत्नी के उपर शंका कुशंका गलत संग य सब्सक्राइब करता रहेगा पत्री दुष्षभाव हो जाएगा मन उसका चंचल रहेगा निगेटिव इसके सरीर में कूट कूट के भार रहेगा कभी अच्छा पत्नी से ब्योहार नहीं करता है यह कोई अपने उपर ना ले क्योंकि ऐसे योग बताया गया है कि जब भी अश्टमेश अप्तम जाता है तो पत्ति में मद्मेद हो जाता है और इसके जो पती रहती इस तरी के दुष्ष्भाव कर रहते हैं और चल कपड़ धो का दो सारोपन अपने पत्नी को पर लगाते रहते हैं पर आगे बढ़ते हैं जब अश्टमेश भाग नौम में बैठा इनकी भागी में थ्वासा बिलम होगा और धीरे देरी संघर्ष करने के बाद ये अपना ग्रोध करें के आगे बढ़ेंगे इनको कोई मुख का विमारी रोग या ओट का तकलिप इनको कोई समस्या या तो मुख में कोई समस्या रहता है परिवार से शुक प्राप्त नहीं होता है धीरे-धीरे अपने गुरोध को आगे करते हैं और शंघर्ष में इनका जीवन बताएगे भाग में समस्या कोई चीज सोचते हैं जब नहीं वो देकव जब अस्टमेस इनका जाके नौन भावम बैठा होगा ये करमस्थान है इताकस्थान है अस्टमेस जब दसम भ सब्सद्राम तरह मन कहीं следले और जल्देकर मन चेंज हुता जाता है इनके साब छॉल upgrade में हो जाता है नो अपने questo कर दोस्तों से विसेश करके सा hom Das सब्सक्राइब करेंगे लेकिन अब बन को अपना ये शांत रख रखें क्योंकि ऐसे बिक्ति देखा जाए तो बहुत शासी होते हैं और चलांक होते हैं अपना काम बहुत अच्छे से करने वाली होते हैं अश्रमेस्ट यह लावस्तान बैठे हो इग्राव्य भावं बैठा हो यह बड़े भाई बढ़े बह लगता है और यह काफी घ्रोध करते हैं भूल भाण रवान इत्यादिंग को नापराव होता है लेकिन का बाल वस्ता बहुत कश्ट बताए गया उसके बाद काफी सुक्राव्य करते हैं यह जादि अश्रमेस्ट द्वादस भावं बैठा हो बाराहत बहुता हो यह बेस्ता करने वाला होता है इनका सब्सक्राइब कर सकते हैं इनका जीवन कष्टकारी होता है ऐसे व्यक्तियों से काफी दोस्ति त्याद करना तो सोच समझ इसका स्टमें बारब वह वैठा हो आपके साथ चलकपट अवेश्य कर सकता है और इतरी इधन का ब्रह्मण करने वाले होते हैं इनके जीवन में काफी बहुत अच्छा नहीं बताएगे जब घर से कहीं दूर जाते हैं जन्मस्तान से कहीं दूर जाते हैं तो काफी यह द बताया कि अस्टमेंस का आपका बारब होनों कहां बैठा है तो क्या फल मिलता है यह आपको वीडियो अच्छा नहीं से लाइक कर सब्सक्राइब करें अगले सब्सक्राइब मिलते हैं नमस्का झाल